चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ, इनकी परिभाषा क्या है, इनके गुण क्या हैं, ये कक्षा दसवीं विज्ञान 10th science और बारहवीं भौतिक शास्त्र 12th physics का बहुत महत्वपूर्ण अंश है। क्या है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ, हम इनके गुण भी समझेंगे। वास्तव में क्या है कि जब कोई, जैसे मान लीजिए यहाँ एक चुंबक पड़ा है, तो इस चुंबक के आसपास जो उसका चुंबकीय क्षेत्र है उसको बताने के लिए, उसको प्रदर्शित करने के लिए, उसकी दिशा को बताने के लिए कुछ काल्पनिक रेखाओं की आवश्यकता होती है। और वो जो काल्पनिक रेखाएँ हैं, वो जो काल्पनिक वक्राकार पथ या रास्ते हैं, उन्हें हम कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ। ये रेखाएँ काल्पनिक अवश्य होती है, परंतु ये जो ये चुंबकीय क्षेत्र प्रदर्शित करती है वो चुंबकीय क्षेत्र वास्तविक होता है। तो इसलिए हम इन चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को खींचते हैं, मैग्नेटिक नीडल रखते हैं, चुंबकीय सुई, और चुंबकीय सुई की जो उसके अनुदिश हम इन रेखाओं को खींचते जाते हैं। तो ये जो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ होती है वो एक सतत बंद वक्र होती है, मतलब कंटिन्यूस क्लोज्ड लूप होती है। सतत बंद वक्र का मतलब यह है कि ये चुंबक के बाहर एन से एस की ओर, मतलब नॉर्थ अर्थात उत्तर से साउथ अर्थात दक्षिण की ओर, और चुंबक के अंदर साउथ अर्थात दक्षिण से नॉर्थ अर्थात उत्तर की ओर खींची जाती है। तो कुल मिलाकर ये क्या हो गई, बंद वक्र हो गई, क्योंकि चुंबक के बाहर एन से एस और चुंबक के अंदर एस से एन की ओर खींची जाती है। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है, देखिए यहाँ ये एक चुंबकीय क्षेत्र रेखा है, यहाँ एक दूसरी चुंबकीय क्षेत्र रेखा है। आपको दिख रहा होगा कि एक दूसरे को काट नहीं रही है, तो ये कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती है। क्यों नहीं काटती है ये हम अगले वीडियो में जरूर देखेंगे। चलिए अब तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि देखिए ये मैंने अभी आपसे कहा था कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ क्या प्रदर्शित करती है, तो ये किसी भी बिंदु पर अगर इसका कोई एक पॉइंट हम सिलेक्ट करें, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ ये देखिए बीचों बीच में एक पॉइंट सिलेक्ट किया है, तो इसके बिंदु पर ये यहाँ कहीं भी ले सकते हैं बिंदु इस चुंबकीय क्षेत्र रेखा पर, इसके किसी बिंदु पर अगर आपने इस तरीके से स्पर्श रेखा खींची तो ये जो स्पर्श रेखा होगी, देखिए मैंने स्पर्श रेखा खींच दी इसके इस पॉइंट पर, ये स्पर्श रेखा इस पॉइंट के ऊपर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र को बताएगी, मतलब इस बिंदु पर कुल चुंबकीय क्षेत्र कितना है उसको बताएगी, नेट है ना, परिणामी चुंबकीय क्षेत्र को बताएगी इस बिंदु पर। ठीक है, अब यहां अगर स्पर्श रेखा खींचेंगे तो वो इस बिंदु पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र को बताएगी, लेकिन हम जानते हैं कि एक पॉइंट के ऊपर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र केवल इकलौता ही होता है, तो इस बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा इस पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र बताती है। मतलब ये तीसरी इसकी विशेषता हो गई कि इनके किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र को बताती है। जैसे इस पॉइंट को देखो तो ये यहाँ परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की ये दिशा होगी। तो यही चुंबकीय क्षेत्र रेखा की परिभाषा भी होगी कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं वे काल्पनिक वक्राकार पथ है जिनके किसी भी बिंदु पर खींची गई जो स्पर्श रेखा होगी वो उस बिंदु पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र को बताती है। इसका चौथा गुण आप चाहें तो और एक्स्ट्रा एक लिख सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं काल्पनिक होती है, परंतु उसके द्वारा जो ये चुंबकीय क्षेत्र प्रदर्शित होता है वो वास्तविक होता है। धन्यवाद।